तो Hello guys, तो गाइस अगर आप लोगों के पास भी LED bulb हैं तो उन्हें कैसे रिपेयर किया जाता है, तो आज की इस video में आप लोगों को बताने वाला हूं। अगर आप लोगों के पास भी है तो आप लोगों ने फेंके नहीं और घर पे फ्री में सही कर सकते हो। तो आज की इस video में आप लोगों को बता देता हूँ किस तरीके से करना है। तो इस बल्ब को खोलने के लिए आसानी से आप लोग इसे खोल सकते हो, कुछ ही नहीं करना। इस बल्ब को इस तरीके से लेना है और इस तरीके से ये खुल जाएगा आसानी से। कुछ यहाँ से गुलून से चिपका होता है ये। तो इस तरीके खुलने के बाद में इसे खोलने के लिए तो स्क्रू ड्राइव से इसे कुछ इस तरीके से यहाँ इस लगाना है और इसे कुछ इस तरीके से, तो कुछ इस तरीके से ये खुल जाएगी। कुछ यहाँ से इसे तो हम वापस प्लास से सही कर सकते हैं। इस तरीके से खुलने के बाद में इस सप्लाई को निकालने के लिए हमें यहाँ से इसे कुछ इस तरीके से इन्हें गर्म करके, जैसे या तो इस ये शीशा होता है, इसे इस तरीके से आप लोग गर्म करके भी इसे उतार सकते हो। और अगर आयरन सोल्डिंग वाला ये है आप लोगों के पास तो इससे भी आप इसे आसानी से उतार सकते हो। तो मैं इसे उतार लेता हूँ यहाँ से। तो गाइस कुछ इस तरीके से ये आसानी से निकल जाएगी ये प्लेट बाहर। तो इस प्लेट को कुछ इस तरीके से निकाल लेना है। और मैं प्लेट आप लोगों को पास में ला के दिखा देता हूँ। इसमें इस तरीके से आप लोग देखोगे तो इस प्लेट में आप लोगों को कुछ ही ख़राब नहीं दिखाई दे रहा है, एकदम सही दिखाई दे रहा है। सारी चीज़ें जो हमारे ये कैपेसिटर है ये सही है, रेजिस्टेंस भी सही दिखाई दे रही है, सारे पार्ट्स। तो इसे आप कैसे चेक कर पाओगे आप लोग, तो मैं दिखा देता हूँ आप लोगों को। इसे कुछ इस तरीके से रखना है यहाँ पे, और इसमें अलग से आप लोगों को कुछ ही नहीं लगाना है। इसमें हमें इस यहाँ सीरीज बोर्ड का ही यूज़ करना है, डायरेक्ट हम नहीं लगा सकते, इसलिए सीरीज बोर्ड का ही यूज़ करना है। एक बार सीरीज बोर्ड को करता हूँ ऑन, अब लगाता हूँ मैं इसे कुछ इस तरीके से। तो आप लोग देख पा रहे हो ये हमारा बल्ब ऑन हो गया। तो गाइस अलग से कुछ ही पार्ट नहीं लगाना हमें, केवल ये जो हमारी रेजिस्टेंस है यहाँ पे ये दिखाई दे रही है, ये रेजिस्टेंस ही इसमें ख़राब होती है सबसे ज़्यादा। तो ये इस रेजिस्टेंस को हमें हटाना नहीं है, हमें केवल डायरेक्ट यहाँ पे दो वायर लगा देने हैं, एक यहाँ पे और एक वायर यहाँ पे। तो इस तरीके से। तो बाकी की मैं जैसे आप लोगों को और चेक कराता हूँ, जैसे एक ये हो गई, जैसे ये एक और है, ये सारी और है। तो एक ये चेक करा दें आप लोग, देखिए इस प्लेट को ध्यान से, इसमें तो सारे देखो कुछ इस तरीके से ये ब्लैक हुई हुई है।
एकदम ब्लैक है ये। अब आप लोग देख रहे हो ये नहीं चलेगा, इसमें तो कुछ खर्चा होगा, लेकिन इसमें गाइस कुछ ही खर्चा नहीं होगा। ये इसमें भी गाइस आप इसको भी फ्री में सही कर सकते हो, कुछ ही नहीं लगाना अलग से। तो मैं देखो आप लोगों को चेक कराता हूँ, इसे कुछ इस तरीके यहाँ पर लगा के रखना है और यहाँ चेक करना है इसके पॉइंट। देखिए गाइस ये हो गई ऑन। एक पॉइंट को रखना है यहाँ पे और एक को रखना है यहाँ पे, ये ऑन हो गई इस तरीके से। अब इसको चेक करा दिया मैंने आप लोगों को। जैसे ये भाग है ये दूसरे का, तो इसका देखते हैं तो ये रेजिस्टेंस यहाँ डायरेक्ट लगाई हुई है एक पॉइंट यहाँ। ये रेजिस्टेंस हमारी फ्यूज़ का काम करती है एक तरीके से, फ्यूज़ का, क्योंकि ये ही ख़राब होती है, ये बाकी के दो पार्ट्स हैं उनको ख़राब नहीं होने देती है, फ्यूज़ का ही काम करती है। तो इसे हटा देना है, इसमें इसे हटा रहे हैं हम, क्यों इसे अलग से नहीं लगा रहे, हमें डायरेक्ट कर रहे हैं इसे। तो इसको इस तरीके से यहाँ पे लगा देना है इस तरीके से। यहाँ रजिस्टेंस से जस्ट आगे हमें एक वायर लगा के यहाँ लगा देना है, ये इसे तो यहाँ लगा सकते हो इस वायर को, लेकिन रेजिस्टेंस को हटाना है इस तरीके से। तो इस तरीके से हम ये सारे बल्ब देखो बारी बारी सारे बल्बों को सही कर सकते हैं इस तरीके से। इसे भी यहाँ लगाइए और रेजिस्टेंस से जस्ट आगे लगाई दीजिए। आप लोगों को कोई भी पार्ट नहीं लगेगा, केवल आप लोगों को केवल जो हमारी रेजिस्टेंस थी उसे ही उससे आगे की इसे लगाना होगा। तो आप लोग देख रहे हो ये केवल मैं दिखा देता हूँ एक बार पास में, ये होती है रेजिस्टेंस, एक बार पास में करता हूँ जूम, ये रेजिस्टेंस ये वाली है रेजिस्टेंस। तो इसे हटा दीजिए या इसके जस्ट आगे यहाँ वाले यहाँ पे एक तार सोल्डिंग कीजिए और एक ये वायर ले लीजिए साथ में। यहाँ से हमें एक तार और अलग से सोल्डिंग करना है। इस वायर को सोल्डिंग करने के बाद में यह बल्ब हमारे काम करने लग जाएगा, एकदम सही तरीके से चलेगा। लेकिन आपके बाद जब बल्ब ख़राब होगा तो गाइस इसमें आगे सप्लाई में ये जैसे हमारे कैपेसिटर है इसमें प्रॉब्लम आ सकती है। लेकिन अभी तो हम इस बल्ब को फ्री में सही कर सकते हैं ना गाइस, हमें अलग से कुछ पार्ट नहीं लगाने क्योंकि अभी तो ये जो फ्यूज़ था यही ख़राब होता है, ये फ्यूज़ हमने हटा दिया। अगर आप ये लगाना चाहते हो तो ये भी मिल जाएगी आसानी से आप लोगों को 3 या 4 रुपये के अंदर। लेकिन गाइस आप लोगों के घर पे नहीं है तो आप केवल यहाँ शॉर्ट में इसे काम कर सकते हो, आप लोगों को अलग से कोई पार्ट्स नहीं लगेगा, केवल फ्री के अंदर आप इसे एक बार सही कर सकते हो। तो गाइस I hope आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा होगा। और वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो कर दीजिए लाइक, चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब और बेल आइकन को कर लीजिए ऑन, जिससे मेरे वीडियो के नए नोटिफिकेशन आप लोगों को आते रहेंगे। और इससे रिलेटिव और आप लोगों को कुछ भी पूछना हो तो आप मेरे को कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो या मेरे इंस्टाग्राम आईडी पर मुझे फॉलो करके भी पूछ सकते हो। तो बस आज की वीडियो में इतना ही।